nikay chunav की गहमा गहमी जारी है और सुभाषपा नेता इसी बीच काशी में पहुंच गए हैं, तो तैयारी कैसी?
कि निकाय चुनाव की तैयारी हमारी पार्टी के नेताओं द्वारा पूरी कर ली गई है। लगभग प्रत्याशियों से आवेदन करा लिए हैं हर ज़िले में लोग। अब इधर हाई कोर्ट में आरक्षण को लेके मुकदमा दायर हुआ है, तो कोर्ट ने थोड़ा तारीख का ऐलान करने पे रोक लगाई है। तो जो ऐलान हो जाता है तो पार्टी प्रत्याशी घोषित कर दिए जाएंगे। पार्टी अकेले अपने दम पर चुनाव लड़ेगी।
सवाल यह है नेताजी कि अकेले दम पे या किसी को साथ जोड़ के?
नहीं, अकेले अपने दम पर पूरी तरह से।
पूरी तरह से।
हम लोग देखिए अकेले लड़ते रहे तो बलिया में हम लोग दो नगर पंचायत जीतते थे, देवरिया में हम लार जीत जाते रहे। हम छः से सात नगर पंचायत अपने दम पर अकेले जीत जाते हैं। इस बार जो नए परिसीमन हुए हैं, इस बार वो संख्या काफ़ी बढ़ेगी।
जो मोती बिखरे हैं मालाओं के, उसको बांधेंगे? मेरा सवाल शशि प्रताप को लेकर है, मेरा सवाल जो मऊ के लोग टूटे उनको लेकर है, मेरा सवाल पूर्वांचल में जिस तरह से आपके अपने आप से दूर हुए उसे लेकर है।
ये देखिए देखिए, हमसे कोई दूर नहीं है, हमसे कोई दूर नहीं है। देखिए होता क्या है, परिवार के लोग हैं, परिवार में जब किसी को कोई दिक्कत होती है तो वो दूर चला जाता है और फिर जा कर के फिर धीरे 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 <laughs> लौट के आता है। कहीं ये जैसे ट्रेन है ना, ट्रेन पे लोग चढ़ते हैं, जाकर अगला स्टेशन उतर गए, फिर दूसरे दिन ज़रूरत पड़ी तो फिर चढ़ गए। तो ये कोई दिक्कत नहीं है। देखिए पार्टी एक विचारधारा है, जिस मुद्दे को लेके पार्टी, जैसे अभी आपने देखा कि विधानसभा में हमने कहा ना कि जो सरकारी बिजली विभाग के अधिकारी हैं उनको बिजली फ्री दे रहे हो, आप सिर्फ उनका मीटर लगा दो, फ्री दो लेकिन मीटर लगा दो, उनसे जीएसटी ले लो, तब समझ में आएगा कि जो गरीबों के घर स्मार्ट मीटर लगा करके फ्री कनेक्शन दे के जो बिल आ रहा है, बीस हज़ार पच्चीस हज़ार बिल आ गया फ्री वाले में, तो उनका गांव का गांव कनेक्शन कट जा रहा है, और जहां पाँच लाख दस लाख बकाया है वहां कनेक्शन नहीं कट रहा है। तो जब देश में बड़े बड़े उद्योगपतियों के कर्जे माफ़ हो सकते हैं तो इनके घरेलू बिजली का बिल डिफॉल्टर घोषित करके इनको भी माफ़ कर दो। किसी की हिम्मत नहीं है सदन में बोलने की। चार सौ तीन विधायक थे, दाखिल खारिज में या विरासत में अगर कोई त्रुटि हो गई नाम में तो बेचारा चार साल, पाँच साल, छः साल दौड़ता है, जबकि संविधान में व्यवस्था है कि वो उसको जल्दी ठीक कर दिया जाए। तो समय सीमा बांध करके जो भी आप एविडेंस मांगे, चाहे आधार कार्ड हो, राशन कार्ड हो, चाहे हाई स्कूल इंटर का सर्टिफिकेट, जो भी मांग करके आप उसको क्लियर करके समय सीमा बांधे। ये अगर कोई बोल सकता है सदन के अंदर तो ओम प्रकाश राजभर और भारतीय समाज पार्टी के अलावा किसी की हिम्मत। जनता से जुड़े हुए ये सवाल हैं। जो माननीय राजनाथ सिंह ने जो बनाई थी सामाजिक न्याय समिति, उस रिपोर्ट के बाद दूसरी रिपोर्ट जो बनाया राघवेंद्र सिंह जी के नेतृत्व में सामाजिक न्याय कमेटी जो बनी, उसकी रिपोर्ट लागू करने के लिए अगर सदन में कोई बोल सकता है तो सिर्फ ओम प्रकाश राजभर, भारतीय समाज पार्टी। सदन में आपने देखा कि हाई कोर्ट के आदेश के बाद भी भर राजभर जाति को आरक्षण एसटी में शामिल करने के लिए सरकार को निर्देश हुआ कि प्रस्ताव दिल्ली भेजो, लेकिन किसी की हिम्मत नहीं, सभी दलों से विधायक हैं वहाँ, किसी की हिम्मत नहीं पड़ती सदन में बोलने की। अगर कोई बोल सकता है तो सिर्फ ओम प्रकाश राजभर, भारतीय समाज पार्टी।
अगर बात करें अखिलेश यादव जी की तो चाचा भतीजा मिल तो गए, लेकिन अभी तक चाचा कहीं कहीं मेन स्ट्रीम में नहीं आ पा रहे हैं, दिख नहीं रहे हैं, लाया नहीं जा रहा है। आपको क्या लगता है कौन सा पद उनके लिए सबसे अच्छा होगा और देंगे कि क्या करेंगे आप? अब वो आपके क्या विचार हैं इस पर?
तो कहाँ अलग थे? 2022 का चुनाव आपने देखा कि समाजवादी पार्टी के सिंबल पे शिवपाल जी लड़े, अलग कहाँ थे? अभी चुनाव आ गया तो फिर एक हो गए। तो ये जब चुनाव बीत जाता है तो बाहर चिल्लाते रहे, जब चुनाव आ जाता है तो एक हो जाते हैं। कहाँ अलग थे?
अभी तो विलय हो गया,
अब विलय हो गया, अभी तो झंडा का आदान प्रदान हुआ है, अभी दिल से दिल मिले तब न।
नहीं मिला है दिल से दिल। आपकी तो बातचीत होती है शिवपाल जी से,
इधर बात नहीं हुई हमारी। हम इधर जाएंगे लखनऊ तो मिलेंगे तो बताएंगे कि क्या अंदर हो रहा है।
अभी टाइम है अंदर वाली बात आने में।
नहीं, अभी असल में 18 तारीख को हमने मऊ में महिला हक अधिकार महारैली रखा है और वो कार्यक्रम करने के बाद तब हम लखनऊ जाएंगे, तो फिर वहाँ नेताओं से मिलेंगे तो बता देंगे।
तो क्या आपके साथ भी जुड़ने के आसार हैं क्या? विलय तो उन्होंने उनके साथ किया, क्या लगता है इधर भी आ सकते हैं क्या शिवपाल जी?
देखिए, राजनीति में कब क्या होगा कोई ठीक नहीं है।
खुल के बताइए, आप तो बोलते खुल के हैं।
बता तो ना, राजनीति में कब क्या होगा किसी का कोई ठीक नहीं, चाहे हम हो चाहे कोई हो। कोई मानता था कि बहुजन समाज पार्टी समाजवादी पार्टी एक होगी, कोई नहीं मानता था कि महबूबा मुफ्ती के खिलाफ BJP कहती थी कि अलगाववाद की बात करती हैं पीडीपी और भारतीय जनता पार्टी, वहीं दोनों से मिलकर के गठबंधन कश्मीर में सरकार बनी।
आप नीतीश जी को ले लीजिए, BJP को कहते थे भारतीय झूठा, बड़का झूठा पार्टी, मिल के सरकार चलाए। लालू जी के विषय में कहा था कि हम राजनीति से संन्यास ले लेंगे लेकिन आरजेडी के साथ समझौता नहीं करेंगे। हाँ, समझौता भी हो गया। तो हम जो बार बार कहते हैं ना कि नेता लोग दुमुहिया सांप हैं, ये कब किधर चल देंगे कोई भरोसा नहीं है।
ये जो दो मुहा सांप और नेताजी और ये सारी चीज़ें हम इशारों इशारों में बता रहे हैं, खुल के जान लें, जो संकेत हैं वही जान लें क्या है। शिवपाल जी उधर या इधर, आपसे कुछ कभी संकेत मिले, किसी से बातचीत, या ये दो मुहा वाला क्या है, ये चक्कर क्या है इसके पीछे?
देखिए, हमारे यहाँ एक हमारे पोखरा है, पोखरा पर देखे एक सांप मिला दुमुहिया, तो उसको जब मर्जी होती थी तो जिधर मुंह है उधर चल दिया, फिर इधर मुंह है तो रुक के उधर से इधर चल दिया। जैसे आपके चैनल पे मान लीजिए आप बाइट ले रहे हैं, बोल रहे हैं, अब टीवी पे दिखा दिए कि राजभर ने ये बोला, अब पता लगा कि अब हमारी कोई बात ऐसी है, हमको गड़बड़ी लग रही है, तो हम चट से बदल जाते हैं कि हमारे बयान को तोड़ मरोड़ के दिखाया जा रहा है। अब पहले तो चापे खूब <laughs> अब फिर बाद में तोड़ मरोड़ को दिखाया जा रहा है। इसी को हम कहते हैं दो मुहिया सांप।
अखिलेश यादव के बीच अगर बात करें, जो आप लोग भी नेता हैं, सूचनाएं तो आती ही रही होंगी, तो क्या पूरी तरह से दिल नहीं मिले हैं? जैसा कि आप कह रहे हैं कि अभी तो दिल नहीं मिले हैं, क्या आपको क्या सूचना है, दिल मिले हैं या नहीं मिले हैं?
देखिए, जब तक चूंकि मैं रहा हूं अखिलेश जी के साथ, इतनी कटुता थी, अखिलेश जी पुराने सभी नेताओं को दरकिनार करके अकेले की राजनीति करना चाहते थे। झटका लगा, उनके गढ़ गए आजमगढ़, उनके गढ़ गए रामपुर, उनके गढ़ गए कई गढ़ उनके गढ़ ही हो गए। तब उनकी नींद खुली, जब उनकी पत्नी चुनाव मैदान में उतरी तब नींद खुली, तब जाकर के एसी कमरे से बाहर निकले और बाहर निकलने का रिजल्ट भी उन्होंने हासिल किया। तो जब रिजल्ट हासिल किया तब उनको लगा कि अब हमको चाचा जी को साथ लेना चाहिए, जिनको हम दूर किए हुए हैं उनको साथ लेके चलना चाहिए। ऐसी सोच उनमें जगी है। अब कहाँ तक वो सफलता पाएंगे उनके ऊपर।
तो चूंकि जो विचार थे, जो राय थी वो आप ही की थी कि एसी कमरे से बाहर निकले वो, और निकले, तो क्या वो भी आपने उनको ऐसा दिया था, क्या विचार अपना व्यक्त किया था कि भाई चाचा को भी जोड़ लेते हैं, इस तरह का था?
भाई, मैं तो आपके सामने कई बार सभी लोगों के साथ सामने कहा था कि मेरा प्रयास हो रहा कि बाईस में शिवपाल जी साथ हमें, आप लोग भी सवाल करते कि संभव नहीं है। हमके आज प्रयास करना अपना काम है और प्रयास में सफलता मिली कि शिवपाल जी साथ आए।
आगे क्या आप भी साथ में जुड़ सकते हैं?
अभी कोई गारंटी नहीं है,
गारंटी नहीं है या संभावना नहीं है?
अभी चुनाव बहुत दूर है, अभी राजनीति में बड़ा उतार चढ़ाव होंगे, तो अब उतार चढ़ाव हो ही ले तब फिर बतावें।
मनोज तिवारी को लेकर कई बार सोशल मीडिया पर वार छिड़ते रहे हैं और एक बार और छिड़ गया है तीन बच्चियों को लेकर, तो क्या जनसंख्या नियंत्रण की ज़रूरत है क्या? आपको क्या लगता है?
सरकार की पॉलिसी गलत है। नसबंदी कराने पर छः हजार और बच्चा पैदा करने पर आठ हजार। अब बताइए,
आपको क्या लगता है क्या होना चाहिए? एक आदमी को कितने बच्चे होने चाहिए?
एक नारा Congress ने दिया था, छोटा परिवार सुखी परिवार, और सरकार भी समय समय पर हमने देखा है कि जो बड़े गांव हैं उसको कम आबादी का एरिया बना करके गांव घोषित किया, उसी फार्मूले पर कि छोटा गांव खुशी गांव, छोटा प्रदेश, जैसे हम लोग नहीं कहते हैं पूर्वांचल अलग कर दो, हरित प्रांत अलग कर दो, बुंदेलखंड अलग कर दो, मध्यांचल अलग कर दो, तो छोटा प्रदेश सुखी परिवार। तो ये तो व्यक्ति के ऊपर निर्भर है, लोकतंत्र स्वतंत्रता है, कोई किसी को रोक नहीं सकता, जबरी नहीं कर सकता, जब तक कोई बिल ला करके कानून न बना दिया जाए।
क्या कानून बनाने की ज़रूरत है? चूँकि बात राजनीति से जुड़ी हुई है, इसलिए मेरा सवाल बार बार आपसे ये आ रहा है कि तीन बच्चियों को लेकर तमाम तरह के बयान सामने आ रहे हैं, निशाने भी साधे जा रहे हैं, तो आपको क्या लगता है कि ये सही है या गलत है?
देखिए, नेता का जहां अहित होगा वो कानून नहीं बनेगा, एकदम साफ साफ जान लीजिए। नेता लोग चूंकि अब 543 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं दिल्ली में, अब उसमें अगर आधे से अधिक लोग उसमें फंसेंगे तो ऊपर से कहना नहीं, ऐसा कानून नहीं बनेगा। जहां नेताओं का अहित वाली बात आएगी तो वो कानून फेल।
नेताजी, आखिरी सवाल है कि निकाय चुनाव में सामने वाला विरोधी दल किसे मानते हैं और किसके विरोध में आप निकाय चुनाव लड़ेंगे अपने दल के साथ?
हमारा कोई विरोधी नहीं है, हम अपने मुद्दों के आधार पे जनता के बीच में जाएंगे। हमारे लोग, हम जातिवार जनगणना, एक समान अनिवार्य फ्री शिक्षा के सवाल पे, गरीबों का इलाज फ्री करने के सवाल पे, घरेलू बिजली का बिल माफी के सवाल पे, शराबबंदी के सवाल पे हम जनता के बीच में जाएंगे और जनता से कहेंगे कि ये मुद्दों ले मुद्दों को लेकर के हम, हम लोग लड़ रहे हैं। ये मुद्दे अगर सही हैं तो आप हमको वोट दीजिए, नहीं हम सही हैं, हम लड़ाई सही नहीं लड़ रहे हैं, हम आपकी लड़ाई नाली, पुल, पुलिया, खड़ंजा, आवास, शौचालय, पेंशन, जो आपकी मूलभूत समस्या उसके लिए लड़ रहे हैं। ये लड़ाई अगर समझ में आ रही है, आप हमारे साथ आइए, हम आपके थाने की पैरवी होगी, तहसील की पैरवी होगी, आपके निकाय चुनाव में नगर पंचायत अधिकारी के यहाँ चुनाव पैरवी होगी, जिले में डीएम के यहाँ पैरवी होगी, तो हमारे नेता बेहिचक आपकी पूरी ताकत के साथ मदद करेंगे।
तो निकाय चुनाव में विरोधी कोई नहीं, लेकिन मुद्दों की लड़ाई लड़ने के लिए ओम प्रकाश राजभर अपने कार्यकर्ताओं के साथ चुनाव मैदान में उतरेंगे। कैमरामैन विशेष के साथ नीतीश कुमार पांडे, ABP Ganga, वाराणसी।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।